Hello everyone, welcome back to my channel Colourful Threadz. तो आज लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा thalposh. Thalposh की डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है और इनफैक्ट सबसे ज़्यादा अगर मैं कोई भी thalposh सिंगल कलर में अपलोड करती हूँ तो सबसे ज़्यादा कमेंट उसमें ये आती है कि मैम इसे डबल कलर में कैसे बनाना है, क्योंकि ज़्यादातर thalposh मेरे डबल कलर में ही बने हुए हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत सा लुक देते हैं। सो एक ऐसी ही डिज़ाइन मैं फिर से डबल कलर में लेके आई हूँ। आप इसे सिंगल कलर में भी बना सकते हैं अगर बनाना चाहते हैं तो, और इससे बड़ा भी बना सकते हैं। तो इसका बड़ा साइज और सिंगल कलर का साइज ऑलरेडी अपलोडेड है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप वहां से जाके उसको भी देख सकते हैं और चाहें तो उसमें भी बना सकते हैं। तो ये दो कलर में मैंने बना रखा है, बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन है, जैसा कि आप देख रहे हैं। बहुत प्यारा सा पीस। thalposh मैं जिस तरीके से बनाती हूँ, कर्लिंग आपको कहीं भी नहीं दिखेगी, आपको खुद क्लियर हो रहा होगा। ये देखिए, कहीं भी पूरे वर्क में कोई कर्लिंग नहीं है, बिल्कुल स्मूथ और प्रॉपर वर्क बना हुआ है। सो, इसमें बहुत सारे कमेंट मेरे पास आ रहे थे कि इसे दो कलर में मैं बताऊं। सो, मैंने इसे अपलोड किया है। I hope आप लोगों को पसंद आएगा। आ, पसंद आए तो like share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। ऊन बहुत कम लगती है इसमें। आ, वाइट आ, कलर की ऊन मुझे सिर्फ इसमें 40 ग्राम के आसपास लगी है और एग्जैक्ट 50 से 60 ग्राम के आसपास मुझे इसमें आ, ये आ, दूसरे कलर की ऊन पिंक कलर की लगी है। बट अगर आप चाहें ना तो इसे हर एक स्टेप अलग कलर से भी बनाएंगे तो भी बहुत ही सुपर्ब सा पीस लगेगा। सो अगर आप चाहते हैं कि मैं डिफरेंट कलर में बना के दिखाऊं तो कमेंट सेक्शन पे कमेंट करिएगा, मैं कोशिश करूंगी फिर से इसे दूसरे एक नए स्टाइल में बना के अपलोड करने का। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर पसंद आ रहा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। हाँ, मैं ये बता दूं आपको कि इस पूरे प्रोजेक्ट को मैंने थ्री एम एम की क्रोशा हुक्स मीन्स नौ नंबर की क्रोशा हुक से बनाया है। प्लस इसमें मैंने Oswal माइक्रो की थ्री प्लाई की वूल यूज़ की है। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट। मैं स्टार्ट करूंगी पिंक कलर से और इसे बनाने के लिए यूज़ किया है मैंने थ्री एम एम का क्रोशा हुक मीन्स नौ नंबर का क्रोशा हुक। सबसे पहले इसमें छः चेन बना लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। छः चेन बना के जो फर्स्ट नंबर वाली, जो देखिएगा पहले नंबर वाली जो चेन है इसमें डालना है और डाल के यहाँ पे स्लिप स्टिच से अपने वर्क को ऐड कर देना है। ये एक होल बन के रेडी होता है। एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे और ये तीन चेन आपकी पहली डबल क्रोशिया होगी। सेम इसी प्लेस से डालेंगे, एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, सेम इसी प्लेस से डाल के एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे।
सेम इसी प्लेस से डालेंगे, एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। टोटल यहाँ पे हमने चार डबल क्रोशिया बना के रेडी की। ओके, तीन चेन पहली डबल क्रोशिया हो गई, तीन और बनाई, चार हो गई। एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे बीच में, इसी होल से फिर से डालेंगे और अगेन चार डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक, दो, तीन और चार। फिर से एक, दो, तीन, अगेन तीन चेन बनाएंगे, सेम इसी होल से डाल के फिर से चार डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन और चार। अगेन तीन चेन, एक, दो, तीन और सेम इसी होल से चार डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन और चार। तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और तीन। यहाँ जो थर्ड नंबर वाली चेन है, पहले हमने तीन चेन बनाई थी तो इस थर्ड नंबर वाली चेन में डालेंगे और स्लिप स्टिच से इसे ऐड कर देंगे। एक चेन बना के धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ये बीच का पैटर्न हमारा कुछ इस तरह से बन के रेडी हुआ। देखने में ये आपको चौकोर लग रहा होगा, बट ये चौकोर नहीं है। ये जो तीन चेन का स्पेस है इसमें डालेंगे और वर्क को ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं अब व्हाइट कलर के थ्रेड को यूज कर रही हूँ और तीन चेन के स्पेस में डाल के सिंपली आपको इसे ऐड कर लेना है। एक, दो, तीन, फिर से तीन चेन बनाएंगे as a double crochet. Same space से डाल के एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो डबल क्रोशिया हो गई। एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे, सेम इसी प्लेस से डालेंगे एक और डबल क्रोशिया और फिर से एक डबल क्रोशिया। तो एक बटरफ्लाई पैटर्न बनाया मैंने, दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया का, ठीक है। फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और तीन, और इसके बाद जो नेक्स्ट वाला ये तीन चेन का स्पेस है इसमें बना लेंगे दो डबल क्रोशिया, तीन चेन, दो डबल क्रोशिया, एक, दो, सॉरी, दो डबल क्रोशा, तीन चेन, दो डबल क्रोशा। फिर से बीच में तीन चेन का स्पेस देंगे और जो थर्ड वाला हमारा चेन स्पेस है, जो थर्ड तीन चेन का स्पेस है, इसमें डाल के बना लेंगे दो डबल क्रोशा, तीन चेन, दो डबल क्रोशा, एक और दो। फिर से तीन चेन बनाएंगे, नेक्स्ट वाले स्पेस पे डालेंगे दो डबल क्रोशा, तीन चेन, दो डबल क्रोशा। अगेन बना लेंगे तीन चेन का स्पेस, एक, दो और तीन। यहाँ जो थर्ड नंबर वाली चेन है इसमें डालेंगे और स्लिप स्टिच से अपने वर्क को ऐड कर लेंगे। ओके, अगेन नेक्स्ट राउंड के लिए फिर से यहीं से तीन चेन बनाएंगे। जस्ट इसी डबल क्रोशा के ऊपर तीन चेन बनानी है। ये हमारी पहली डबल क्रोशा होगी। दूसरी जो डबल क्रोशा है उसमें डालेंगे, एक डबल क्रोशा इसमें बना लेंगे। तो दोनों डबल क्रोशा के ऊपर एक एक डबल क्रोशा बना लेनी है। सेम इसी स्पेस से डालेंगे, एक और दो, दो डबल क्रोशा यहाँ बना लेंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पे चार डबल क्रोशा हो गई है, तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन। फिर से चेन स्पेस में दो डबल क्रोशा, एक, दो। तो चेन स्पेस में आपको दो डबल क्रोशा, दो चेन और दो डबल क्रोशा ही बनानी है। दो डबल क्रोशा इधर है तो दोनों में एक एक डबल क्रोशा बना लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके का पैटर्न बनेगा। अगेन बना लेंगे तीन चेन, एक, दो, तीन। दोनों पैटर्न के बीच में यहाँ पे तीन चेन का स्पेस था तो तीन चेन बना ली है। फिर से एक डबल क्रोशा पहली वाली में बनाएंगे, एक दूसरी वाली में बनाएंगे, बीच के स्पेस में बना लेनी है दो डबल क्रोशा, बीच में तीन चेन का स्पेस देंगे, फिर से दो डबल क्रोशा बनाएंगे। ओके, चेन स्पेस में दो डबल क्रोशा, तीन चेन और दो डबल क्रोशा ही बनाई है। और इसके बाद की इधर की जो दोनों डबल क्रोशा है इसमें भी एक एक डबल क्रोशा बना लेंगे। तो चार डबल क्रोशा, तीन चेन और चार डबल क्रोशा बन के रेडी हुई है। दोनों पैटर्न के बीच में तीन चेन का स्पेस देंगे और फिर से इधर से जो दो डबल क्रोशा है पहले वाले में एक बनाएंगे, इसी तरीके से बनाएंगे और चारों पैटर्न में सेम ही वर्क को कंटिन्यू करेंगे। तो इस तरह से मैंने सब में बना के रेडी कर लिया। ठीक है, चारों में बना के रेडी कर लिया। सेम वैसे ही थर्ड नंबर वाली चेन में वर्क को ऐड किया, फिर से एक, दो, तीन, तीन चेन बना लेंगे जस्ट डबल क्रोशा के ऊपर। ये पहली डबल क्रोशा हो गई। इसके बाद की तीन और डबल क्रोशा है, इसमें भी एक एक डबल क्रोशा बना लेंगे।
ओके, चार डबल क्रोशिया ये हो गई। अब तीन चेन का स्पेस है, इसमें बना लेनी है दो डबल क्रोशिया, तीन चेन, दो डबल क्रोशिया। हर बार दो डबल क्रोशिया में आपको सेम ऐसे ही बनाना है, दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया बनानी है। और ये जो डबल क्रोशिया सारी हैं इनमें एक एक डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो इस तरह से आपकी डबल क्रोशिया बढ़ती जाएगी। ये हमारा व्हाइट कलर से थर्ड राउंड है। टोटल चार राउंड हमें ऐसे ही बना के रेडी करनी है, ठीक है। ये जो तीन चेन का स्पेस है ये तीन ही रहेगा। फिर से इधर की जो चार डबल क्रोशिया है इसमें एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और चार, और चेन स्पेस में बनाएंगे दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, तीन चेन, दो डबल क्रोशिया। तो ये देखिए इस तरह से हमें बना के रेडी करना है। तो पहले हमारे पास यहाँ पे दो डबल क्रोशिया थी, फिर चार हो गई, इस बार छह डबल क्रोशिया हो गई हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, और इसके बाद आठ डबल क्रोशिया हो जाएगी। तो इस राउंड को ऐसे ही बनाएंगे और एज it is same ऐसे ही दूसरा राउंड भी बनाएंगे, बट दूसरे राउंड में सब में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। छह ये हैं तो ये छह डबल क्रोशिया हो जाएंगी। जब आप बीच में दो डबल क्रोशिया और बनाएंगे, दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया, तो टोटल आपकी एक साइड में आठ डबल क्रोशिया होंगी। बीच वाला जो तीन चेन का स्पेस है ये सेम रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। तो इस राउंड को और इसके बाद एक और राउंड को बना। यहाँ मैंने इसमें पूरा बना के रेडी कर लिया है जैसा मैंने आपको बताया था। आ, तो लास्ट राउंड में मेरे पास टोटल यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ डबल क्रोशिया है, ठीक है। इससे पिछले राउंड में छः थी, अब आठ है। वर्क एंड में अपने वर्क को ऐड करेंगे, एक चेन बना के अब थ्रेड को यहीं से कट कर देंगे। इस थ्रेड को आपको ये जो पीछे आप डबल क्रोशिया है ना, इसी में आपको इसे इस तरह से डाल दीजिए और एक्स्ट्रा थ्रेड को कट कर लीजिए, ठीक है। अब क्या करना है, ये जो तीन चेन का स्पेस है, ये वाला जो स्पेस है, इसमें सेम वो थ्रेड ऐड करेंगे जो हमने बीच में ऐड किया है। बीच में मैंने पिंक कलर का ऐड किया है, तो फिर से यहाँ पे पिंक कलर ही ऐड करूंगी। आप चाहें तो सारी जो मैं कलर जहाँ जहाँ चेंज करूंगी, आप चाहें तो सभी अलग कलर से भी बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने अगेन पिंक कलर को ऐड कर लिया है, एक, दो और तीन, तीन chain as a double crochet बनाएंगे। फिर से यहाँ पे एक चेन का एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। अगेन तीन चेन बनाएंगे सेम इसी पॉइंट से, एक और दो डबल क्रोशिया। जैसे यहाँ पे बनाई थी दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया, सेम इसी पैटर्न को हमें यहाँ करना है। और अब इसके बाद ये तीन चेन का स्पेस है, फिर ये तीन चेन का स्पेस है, इसके बीच में इतना लंबा गैप है। तो यहाँ पे टोटल आठ डबल क्रोशिया है, बीच में हमें टोटल सात चेन बनानी है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चेन बना के ये जो नेक्स्ट वाली तीन चेन का स्पेस है इसमें आ जाएंगे और इसमें बना लेंगे दो डबल क्रोशिया, तीन चेन, दो डबल क्रोशिया। ये देखिए, ओके, ये सात चेन का स्पेस है। तो ये बिल्कुल आपका जो आ, स्पेस जितना भी आप देंगे ना, ये आ, कहीं से भी इसमें झोल नहीं होना चाहिए और टाइट भी नहीं होना चाहिए। अगर आप ऐसे रखें तो बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए। तो अगर आपको सात चेन का स्पेस ज़्यादा लग रहा है तो आप कम भी कर सकते हैं, कम लग रहा है तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। मीन्स ज़्यादा है तो आप पाँच कर लीजिए, कम लग रहा है तो आप आठ कर लीजिए। फिर से सात चेन का स्पेस, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चेन का स्पेस देंगे। नेक्स्ट तीन चेन का स्पेस यहाँ पे है तो इसमें भी बना लेंगे दो डबल क्रोशिया, तीन चेन, दो डबल क्रोशिया, फिर सात चेन, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तीन चेन का स्पेस ये है तो यहाँ बना लेंगे दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया। ओके, तो इस तरह से सेम पैटर्न को रिपीट करेंगे। पूरे में ऐसे ही बनाना है। जितने भी तीन चेन का स्पेस है, ये है, फिर ये है, फिर ये है, फिर ये है, जितने भी तीन चेन का स्पेस है सब में आपको दो डबल क्रोशिया, तीन चेन, दो डबल क्रोशिया बनानी है और बीच में सात सात चेन का स्पेस देना है। तो ये देखिए पूरे में मैंने सेम पैटर्न को बना के रिपीट कर लिया। और अब वर्क के एंड में सेम ऐसे ही जो थर्ड चेन का स्पेस है, जैसे नीचे ऐड करते थे सेम वैसे ही इसमें ऐड करेंगे। और अब यहाँ पे जो हमारे पैटर्न है वो टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आठ पैटर्न हो गए। नीचे चार थे, अब ऊपर आठ हो गए हैं। बनाना सेम ऐसे ही है। फिर से यहाँ पे एक दो तीन, जस्ट डबल क्रोशिया के ऊपर तीन चेन बनाएंगे एज अ डबल क्रोशिया। उसके बाद वाली डबल क्रोशिया में एक डबल क्रोशिया, चेन स्पेस में दो डबल क्रोशिया, तीन चेन, और दो डबल क्रोशिया ही बनाएंगे, जैसे नीचे बनाते थे सेम ऐसे ही इसमें बनाएंगे। ओके, दो डबल क्रोशिया ये है तो इन दोनों में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक इसमें बना ली, फिर से डालेंगे, एक इसमें बनाएंगे। और अब है यहाँ पे टोटल सात चेन का स्पेस, तो सात चेन ना बना के छह चेन बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, छह चेन बनाएंगे। और अगेन ये जो तीन चेन का स्पेस है बटरफ्लाई पैटर्न के बीच में, इसमें आके सॉरी इसमें नहीं, ये जो हमारी डबल क्रोशिया है इसमें बनाएंगे एक डबल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया दूसरी वाली में बनाएंगे, दो हो गई। तीन चेन के स्पेस में एक और दो, दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया। फिर से ये जो दो डबल क्रोशिया है इसमें दोनों में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ओके, बीच में सात चेन का स्पेस था तो इस बार छह चेन कर देंगे। एक दो तीन चार पाँच छः। थर्ड पैटर्न में आएंगे और पहले एक एक डबल क्रोशिया दोनों डबल क्रोशिया में बना लेंगे और बीच में हमें बना लेनी है दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया। सो इस तरह से ये हमें बना के रेडी करना है। सेम प्रोसेस है जैसे हमने नीचे बनाया था वैसे ही हमें यहाँ बनाना है। टोटल चार राउंड बने हैं इसमें, तो टोटल चार इसमें भी बनेंगे। ये बीच का जो पैटर्न है ये एज it is रहेगा, जिसमें आपको जितनी भी डबल क्रोशिया बन रही है सबके ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बना लेनी है। और जो तीन चेन का स्पेस है इसमें दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया बनानी है। बीच का जो चेन स्पेस है वो हर राउंड में कम हो जाएगा, ठीक है। पहले मैंने सात बनाई थी, फिर छह बनाई, फिर पांच बनाएंगे, फिर चार बना लेंगे। कर्लिंग लग रही है तो आप पांच के बाद छह के बाद सीधे चार भी कर सकते हैं, और अगर टाइट लग रहा है तो आप सात का सात भी कर सकते हैं। तो मेरा यहाँ पे बिल्कुल प्रॉपर, बिल्कुल सही बन के रेडी हो रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो इस राउंड में सात थी, इसमें मैंने छह कर दी है, इसके बाद मैं पांच करूंगी, फिर चार करूंगी। तो इस तरह से हमें टोटल चार राउंड बना के रेडी करने हैं। दो राउंड में पहला राउंड बन गया है, दूसरा मैं बना रही हूँ, तीसरा और चौथा एज it is बना के। जैसा मैंने आपको बताया सेम वैसे ही इसमें बना के रेडी कर लिया है। दो डबल क्रोशिया, फिर उसके बाद चार डबल क्रोशिया है, फिर छः और फिर आठ, और बीच में मैंने सेम वैसे ही बनाया है, सात थी, छः थी, फिर पाँच, फिर चार, इस तरीके से मैंने बना लिया है। और अब इसमें क्या करना है, आ, फिर से किसी भी एक तीन चेन वाला जो पैटर्न है इसमें धागे को चेंज कर लेना है। अगेन यहाँ पे धागे को चेंज करेंगे।
स्टार्टिंग सेम वैसे ही करनी है जैसे इस पैटर्न की करी थी, सेम वैसे ही इसमें भी स्टार्टिंग करेंगे। तो एक दो तीन, तीन चेन बना के तीन चेन हमारी पहली डबल क्रोशिया हो गई। सेम इसी स्पेस से डालेंगे, एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, दो डबल क्रोशिया हो गई। स्टार्टिंग हमने दो डबल क्रोशिया से करी है यहाँ पे, तो इसमें भी दो डबल क्रोशिया से ही करेंगे, बीच में तीन चेन का स्पेस दे देंगे, अगेन दो डबल क्रोशिया। ओके, फिर से अब आपको ये वाला पैटर्न है, देखिए यहाँ तीन चेन का स्पेस है, फिर ये बीच में पैटर्न है, ये भी स्पेस है, यहाँ भी बनाना है, इस जगह पे भी बनाना है, इस जगह जितने भी स्पेस हैं सब में आपको बना के रेडी करना है। तो अब अगेन इसमें कुछ चेन्स बनानी है, तो यहाँ मैं एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन से स्टार्ट करूंगी। पांच चेन अगर कम है तो फिर छः, तो छः कर लेती हूँ जिससे कि टाइट ना पड़े। और ये जो बीच में हमारे पास चार चेन का स्पेस है, इसमें चार है तो मैं थर्ड नंबर वाली में डाल दूंगी और यहाँ पे बनाऊंगी दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया। ओके, फिर से एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बना लेंगे और सेम इसी के जो तीन चेन का स्पेस है इस पे बना लेंगे दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया। ओके, तो जितने भी आपके पैटर्न्स बने हुए हैं, जितना भी आपका स्पेस है, उस सब में आपको इसी तरीके के डिजाइन बना के रखनी है। बीच में मैंने यहाँ पे छः चेन का स्पेस लिया है, आपको छः चेन का ढीला लग रहा है, मीन्स ज़्यादा लग रहा है तो आप पाँच चेन का कर लें। आ, इस तरीके से इसे बनाना है। तो सेम ऐसे ही जैसे ये पैटर्न बना है, सेम फिर से इसके ऊपर पैटर्न बनेगा। इसमें जैसे एक एक राउंड के बाद चेन आपकी कम हो कितनी गई थी एक एक, तो वैसे इसमें भी कम कर लेनी है। पहले पाँच है, फिर चार हो जाएगी, फिर तीन, फिर दो, इस तरीके से बना के रेडी कर लेना है। अगर टाइट हो रहा है तो आप दो राउंड में सेम ही रिपीट कर सकते हैं, मीन्स लास्ट के दो राउंड में आप तीन तीन रिपीट कर सकते हैं या बीच के दो राउंड में भी चार चार रिपीट कर सकते हैं। तो सेम ऐसे ही इसमें भी चार राउंड बना के रेडी कर लेने हैं। बाकी बीच का पैटर्न सेम ही रहेगा। पहले दो डबल क्रोशिया, तीन चेन, दो डबल क्रोशिया है, फिर चार डबल क्रोशिया, तीन चेन, चार डबल क्रोशिया हो जाएगी, फिर छः और फिर आठ हो जाएगी। तो ये वाला जो पैटर्न है हमारा ये सेम ही रहेगा, सिर्फ बीच में आपको चेन एडजस्ट करनी है। तो एक राउंड और ऐसे ही बना के रेडी करेंगे। एक राउंड का मतलब है ये पूरा पैटर्न, ये इतना एक पैटर्न है, ये पूरा पैटर्न अब व्हाइट कलर से भी बना के रेडी करना है। तो बहुत ईजी सा प्रोसेस है, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ चेन एडजस्ट थोड़ी सी करनी होती है इसमें, बाकी पूरा पैटर्न सेम ही बनता है। तो मैं इसमें पूरा ये वाला भी बता बना लेती हूँ, फिर लास्ट वाला आपको
यहाँ मैंने सेम वैसे ही इसमें वाइट कलर से भी पूरा बना के रेडी कर लिया है। जैसे नीचे का पैटर्न बना था सेम वैसे ही बना है, सिर्फ आपको चेन आ, में ही डिफरेंस है, है थोड़ा बहुत, बाकी और कुछ नहीं है। सिर्फ जहाँ आपको चेन ज़्यादा लग रही है कि कर्लिंग आ रही है तो आप उसमें अपनी चेन्स को आ, बिल्कुल आ, कम कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो बिना चेन के भी इस वाले पॉइंट पे बना सकते हैं या सिर्फ बीच में एक चेन भी रख सकते हैं। तो अब इसका फाइनल राउंड, फाइनल मीन्स जो सबसे लास्ट वाला डिज़ाइन है वो बना के रेडी करूँगी। बट अगर आप इससे बड़ा बनाना चाहते हैं तो सेम ऐसे ही कंटिन्यू रखें। आ, बीच का पैटर्न सेम रहेगा, सिर्फ आपको चेन्स में ही थोड़ा एडजस्टमेंट करना होगा। अपने अकॉर्डिंग आप चेन बढ़ा या घटा सकते हैं। अगर टाइट है तो बढ़ा लें और अगर लूज है तो चेन को घटा लें। तो स्टार्टिंग करेंगे सेम वैसे ही, दो डबल क्रोशिया, चेन और दो डबल क्रोशिया। जैसे बाकी नीचे का पैटर्न बना हुआ है सेम वैसे ही इसमें भी हमें स्टार्ट करना है। ओके, और अब यहाँ पे बनाएंगे एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बनाएंगे और ये वाला जो बीच वाला आ, चेन स्पेस है इसमें डाल के यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। ओके, फिर से छः चेन, एक दो तीन चार पाँच छः। नेक्स्ट वाला जो पैटर्न है इसमें चेन स्पेस है, इसमें भी सेम पैटर्न को बनाएंगे, दो डब, दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया, एक और दो। फिर से छः चेन, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बना के चेन के बीच में आएंगे और यहाँ पे बना लेंगे एक डबल क्रोशिया, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बना के नेक्स्ट पैटर्न को बनाएंगे। तो इस तरह से आपको देख लेना है कि आपकी चेन जो है वो लूज ना हो, बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए चेन।
अगर आपको लूज लग रही है तो आप एक एक चेन कम कर सकते हैं और बिल्कुल अगर परफेक्ट है तो कहीं भी कोई कम ना करें, इतनी ही चेन के साथ इसे कंटिन्यू करें और सेम पैटर्न को रिपीट करते हुए राउंड को ओवर करें। तो इस तरह से पूरे राउंड को ओवर कर लिया। वर्क को थर्ड नंबर वाली चेन पे ऐड करेंगे। सेकेंड राउंड के लिए फिर से इसी थर्ड नंबर वाली चेन के ऊपर तीन चेन बनाएंगे और नेक्स्ट वन में एक डबल क्रोशा। तो जैसे नीचे बन रहा था पार्ट सेम वैसे ही बनेगा। दो डबल क्रोशा जस्ट दोनों डबल क्रोशा के ऊपर हो गई। चेन स्पेस में आपको दो डबल क्रोशा, तीन चेन और दो डबल क्रोशा ही बना लेनी है। दो डबल क्रोशा, तीन चेन और दो डबल क्रोशा। ओके, फिर से इधर दो डबल क्रोशा है तो दोनों में एक एक डबल क्रोशा। सो अब इस राउंड में चार चार डबल क्रोशा हो जाती हैं। चार डबल क्रोशा, तीन चेन और चार डबल क्रोशा हो चुकी हैं। एक दो तीन चार और पाँच, पाँच चेन बनाएंगे और पांच चेन बना के ये जो डबल क्रोशा बीच में सिंगल बनाई है इसमें डाल के एक सिंगल क्रोशा बना लेंगे।
ओके, इस तरह से। फिर से एक, दो, तीन, चार, चार चेन बनाएंगे और सेम इसी प्लेस पे फिर से डाल के एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए, ये इस तरीके का एक लूप बन के रेडी होता है। ओके, अगेन पांच चेन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, दूसरे साइड की पांच चेन बनाएंगे और जस्ट ये जो पैटर्न बना हुआ है इसमें एज इट इज बनाना है। पहले दोनों डबल क्रोशिया में एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तीन चेन के स्पेस में दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया ही बनाएंगे। इधर के दो डबल क्रोशिया है तो इधर भी दोनों में एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। अगेन एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन बनाएंगे। ये वाली जो डबल क्रोशिया है इसमें बना लेंगे एक double crochet, sorry single crochet. एक, दो, तीन, चार चेन बनाएंगे। इसी सिंगल डबल क्रोशिया पे एक और सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो बीच का लूप बना के रेडी कर लिया। फिर से पांच चेन बनाएंगे और पांच चेन बना के अगेन थर्ड पैटर्न में सेम पैटर्न को रिपीट करेंगे। सो ये देखिए, ये हमारा जो पैटर्न है कुछ इस तरीके से बन के रेडी होगा। सेम प्रोसेस को रिपीट करेंगे इस राउंड। तो ये देखिए, यहाँ मैंने सेकंड राउंड भी पूरा बना के रेडी कर लिया है और अब थर्ड राउंड के लिए अगेन ये वाला पैटर्न जो बनता है वो सेम बनेगा जैसे आपका नीचे वाले सारे पैटर्न्स बने हुए हैं। और इसके बाद अब यहाँ पे एक, दो, तीन और चार, चार चेन बना के ये वाला जो पार्ट है जहाँ पे आपने लूप बनाया है इसमें डालेंगे, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और सिंगल क्रोशिया बना के फिर से एक, दो, तीन, सॉरी हाँ जी, चार चेन बनाएंगे और चार चेन बना के सी इसके बाद वाला जो नेक्स्ट वाला पार्ट है इसमें सेम प्रोसेस को मीन्स जितनी डबल क्रोशिया है उसमें पहले एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। चार डबल क्रोशिया है तो चारों में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। चेन स्पेस में दो डबल क्रोशिया, तीन चेन और दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। अगेन इधर की चार डबल क्रोशिया में एक एक डबल क्रोशिया। तो इस बार छः छः डबल क्रोशिया हो गई हैं दोनों साइड पे। छः डबल क्रोशिया एक साइड पे है और छः डबल क्रोशिया दूसरे साइड पे।
अगेन चार चेन बनाएंगे। अगर चार चेन आपको ज़्यादा लग रही है तो आप तीन चेन भी कर सकते हैं इसमें। इसमें डालेंगे एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से चार चेन और थर्ड पैटर्न बनाएंगे। ठीक है, सो ये देखिए ये हमारा पैटर्न कुछ इस तरीके से बन के रेडी होगा। सेम पैटर्न को रिपीट करेंगे और इस राउंड को ऐसे ही मैंने तीसरा राउंड भी बना के रेडी कर लिया है। और फोर्थ राउंड में ये जो ऊपर वाला पार्ट है, मीन्स ये जो डिज़ाइन है ये एज इट इज ही बनेगी। और बीच वाले पार्ट में आपको क्या करना है, पूरा बनाने के बाद यहाँ एक चेन बनाएंगे। एक चेन बना के जस्ट सिंगल क्रोशिया से इसे सिंगल क्रोशिया के ऊपर ही ऐड कर देंगे। फिर से एक चेन बनाएंगे और यहाँ से दूसरे डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करेंगे। तो ये जो ऊपर के डिज़ाइन है सेम ऐसी ही बनेगी, बाकी की जो पैटर्न्स बने हुए हैं वो सेम ही बनेंगे, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। सिर्फ आपको बीच में क्या करना है, एक चेन बना के सिंगल क्रोशिया के ऊपर जस्ट सिंगल क्रोशिया बना लेनी है और डिज़ाइन जो है आपकी कुछ इस तरह से देखने में लगेगी। जो फाइनल पैटर्न है कुछ इस तरीके का दिखेगा। सेम पैटर्न को ही रिपीट करेंगे और इस पूरे राउंड को ऐसे। मैंने इसमें लास्ट राउंड भी पूरा बना के रेडी कर लिया है। और अब क्या करना है, आ, जो थर्ड नंबर वाली चेन है इसमें डालेंगे और यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया इस तरह से बनाएंगे। तो सिंगल क्रोशिया जब बनाएंगे तो आप आ जाएंगे यहाँ पे जो आपकी सिंगल क्रोशिया बीच में बनाई है इस स्पेस पे, इसी स्पेस पे फिर से डाल के एक स्लिप स्टिच बना ले बना लेंगे। और अब यहीं से वर्क को स्टार्ट करेंगे। दो चेन बनाएंगे, इसी सिंगल क्रोशिया में डालेंगे और यहाँ पे बना लेंगे तीन और डबल क्रोशिया, एक, दो और तीन, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। पहली और दूसरी डबल क्रोशिया को स्किप करेंगे, थर्ड डबल क्रोशिया में सिंगल क्रोशिया से इसे ऐड कर देंगे। फिर से दो चेन बनाएंगे, अगेन इसी प्लेस से डालेंगे, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो और तीन। इसके बाद की दो डबल क्रोशिया को स्किप करेंगे, थर्ड वन वाली में सिंगल क्रोशिया से ऐड करेंगे। फिर से दो चेन सेम जहां पे ऐड किया है उसी पे डालेंगे, तीन और डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो और तीन। लास्ट की दोनों डबल क्रोशिया को स्किप करेंगे, बीच में जहां तीन चेन का स्पेस है वहां सेंटर वाली जो बीच वाली डबल चेन है इसमें डालेंगे और यहाँ पे अपने वर्क को सिंगल क्रोशिया से ऐड करेंगे। तो ये एक साइड का एक, दो, तीन पैटर्न बन के रेडी हुए हैं। अगेन दो चेन बनाएंगे, सेम जहां पे ऐड किया है इसी प्लेस पे डाल के फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो और तीन। दो स्किप करेंगे डबल क्रोशिया, तीसरी वाली में इसे ऐड कर देंगे। दो चेन बनाएंगे, सेम इसी प्लेस से डाल के तीन डबल क्रोशिया, एक,
दो और तीन, दो स्किप करेंगे, थर्ड वन वाली में इसे ऐड कर देंगे। फिर से दो चेन बनाएंगे, सेम इसी प्लेस से तीन डबल क्रोशिया, एक, दो और तीन, दोनों स्किप करेंगे और यहाँ जो सिंगल क्रोशिया, जो बीच वाली सिंगल क्रोशिया है, इसमें अपने वर्क को सिंगल क्रोशिया से ऐड करेंगे। तो सिंगल क्रोशिया से ही यहाँ पे स्टार्ट हुआ है और सिंगल क्रोशिया पे ही एंड होगा। बीच का पैटर्न कुछ आपका इस तरह से बनेगा। सेम प्रोसेस को फिर से रिपीट करेंगे। सिंगल क्रोशिया से ही दूसरा जो हमारा पैटर्न है इसके ऊपर डिजाइन बनाना स्टार्ट करेंगे। तो सेम वैसे ही दो चेन बनाएंगे, इसी सिंगल क्रोशिया पे पहले तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक, दो और तीन, एक दो स्किप करेंगे, दो डबल क्रोशिया स्किप करेंगे, थर्ड वन में इसे ऐड कर देंगे। सेम प्रोसेस को ही हमें रिपीट करना है। तो सिंगल क्रोशिया से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद डबल क्रोशिया को दो दो डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और ती, तीसरी डबल क्रोशिया में अपने वर्क को सिंगल क्रोशिया से ऐड करेंगे। तो एक बार आपका वर्क सिंगल क्रोशिया से स्टार्ट होगा, एक साइड की बनने के बाद जो लास्ट वाली तीसरी वाली बन, बनेगी वो बीच की चेन में आपको ऐड करनी है, फिर इधर की तीन बनानी है और तीसरी वाली को सिंगल क्रोशिया में ऐड कर देना है। सो इस तरह से पूरे पैटर्न को हमें रिपीट करना है, ऐसे ही रिपीट करेंगे और राउंड। तो ये देखिए यहाँ मेरा पूरा पैटर्न बनके रेडी हो चुका है। पूरे में मैंने सेम डिजाइन को बना लिया है, कहीं भी कर्लिंग नहीं है, बिल्कुल प्रॉपर और खूबसूरत सा वर्क बनके रेडी हुआ है। सो आई होप आपको ये पैटर्न पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलूंगी कुछ नए और डिजाइन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thank you and have a nice day.